हिमाचल प्रदेश पुलिस द्वारा 2019 में जब से डिजिटल चालान प्रणाली शुरू हुई, पुलिस विभाग मोबाइल से चालान काटने लगी और तब से लेकर अभी तक तकनीकी कारणों की वजह से सोलन पुलिस का लाखों रुपया फंस चुका है। कई वाहन चालकों के मोबाइल नंबर गलत हैं तो कईयों ने मोबाइल नंबर ही नहीं डाले, जिसके चलते उनका चालान हुआ है और ऐसे में उन्हें परेशानियों से दो चार होना पड़ रहा है। आगामी समय में ऐसे वाहन मालिकों की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। बिना पेंडिंग चालान के भुगतान के ऐसे वाहनों के इंश्योरेंस, बैंक लोन के अलावा आरसी ट्रांसफर, एक्सीडेंट क्लेम आदि नहीं हो पाएंगे। सोलन यातायात पुलिस इंचार्ज के मुताबिक पुलिस वाहन चालकों से आग्रह करता है कि वे अपने नंबरों को अपने वाहनों के साथ अटैच करें ताकि उन्हें चालान की जानकारी मिल सके।
वाहन चालकों को मेन समस्या तब आती है यदि उसका किसी कारण से उसने इंश्योरेंस अपडेट करानी हो या उसका कहीं कोई एक्सीडेंट हो गया हो या उसने वाहन को बेचना हो, तो जब तक उसके पिछले चालानों का भुगतान नहीं करेगा वो तब तक जो है ना उसका कोई भी कागज़ जो है अपडेट नहीं होगा। अभी हमारे पास कुल मिलाकर अभी आज तक जो है ना करीब दस हज़ार चालान जो है वो पेंडिंग है। इसलिए लोगों से हमारा आपके माध्यम से यही आग्रह रहेगा कि वो कम से कम या इस ऐप में जा कर के वहाँ अपना चेक करें या कभी भी जो है वो हमारे पास भी आ सकता है, उसको हम पूरी जानकारी देंगे और अपने चालान का वो भुगतान कर सकता है। ई चालान की जो है ये ऐप है ई चालान परिवहन डॉट गवर्नमेंट डॉट इन में जा कर के जो है ना वो खुद इसकी देख सकता है वहाँ पर कि उसके कोई चालान पेंडिंग तो नहीं है, या चालान का भुगतान हो गया है कि नहीं हुआ है। और अब तो जब नया कानून जो है पास हो गया है, शायद एक अप्रैल से लागू हो जाएगा, तो इसमें पहले से बनिस्बत जो है ना बहुत ज़्यादा जो है जुर्माना जो है निर्धारित किया गया है। ठीक है जी।